नमस्कार प्यारे बच्चों, इस समय जो सबसे ट्रेंडिंग का मुद्दा बना हुआ है कि CET qualifying nature का होगा या नहीं होगा, कल सीएम साहब ने स्पष्ट रूप से मना भी कर दिया और बच्चे सीएम साहब को भी ज्ञापन देने का काम कर रहे हैं। हर जगह उन्होंने ज्ञापन दिया था और सीएम साहब ने ये भी कहा है कि 1,40,000 को हमें बुलाएंगे टॉप। तो इसके पीछे कितनी सच्चाई है इस पर आज हम डिस्कस करेंगे। और इससे पहले सभी बच्चे कमेंट कर रहे थे तो Twitter Of Haryana ये 2.0 बुक है ना, ये प्यारे बच्चों बहुत जल्द है ना, यानी कल नहीं परसों से आपको हरियाणा के हर बुक स्टोर पर मिलेगी। और इस बुक को टोटली चेंज कर दिया गया है। इसमें बजट 2023-24 डाला गया, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 डाला गया है। हर एक मतलब टॉपिक पहले जैसे हरियाणा में उद्योग का टॉपिक डाला है, उसके बाद उद्योग से जितने भी क्वेश्चन बने हैं वो डाले हैं। हरियाणा में नेशनल हाईवे का टॉपिक, उससे रिलेटेड पर्सन, पूरा एक डिस्ट्रिक्ट और उस डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन। तो इसके बाद आपको लास्ट में ना 1000 एमसीक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है और एक साथ में ना HSSC CET के एग्जाम में जो क्वेश्चन आया सारा का सारा बुक है ना, ये बुक का पर सरफेस रहेगा। प्यारे बच्चों इसमें ना 22 डिस्ट्रिक्ट है और उसके साथ सारी की सारी चीजें है ना मिल जाएगी। ये बुक है ना किस किस में रहेगी, उपयोगी रहेगी। तो प्यारे बच्चों ये HSSC CET group C और डी के लिए बहुत उपयोगी है। अभी भी टीचिंग के एग्जामों में भी हरियाणा जी के आ रही है, जो आपका टीजीटी पीजीटी सभी में आ रही है, तो उसके लिए ये बुक है रहेगी। आप सभी का प्यार बना रहा तो इसके इतने दिन क्लास नहीं हो पा रही, इस बुक पर ही बिजी थे। और Twitter Of Haryana का जितनी भी बुकें आई है 2.5 लाख प्लस कॉपी सेल हो गई। ये आप सभी का प्यार था, उम्मीद करता हूँ इस पर भी आप अपना प्यार बनाए रखेंगे। कल नहीं परसों से पूरे हरियाणा में ये हर एक बुक स्टोर पर उपलब्ध हो जाएगी। ये सरफेस इस बुक का रहने वाला है। तो प्यारे बच्चों अब आते हैं मुद्दे पर। CET qualifying को लेकर सीएम साहब ने मना कर दिया। इन्होंने एक बात कही थी कि हम है ना 35,000, जैसे आपको पता है प्यारे बच्चों अभी ग्रुप सी की 35,000 पोस्टें निकली हुई है लगभग, तो इसका 4 गुना की मैं बात करूं तो एक लाख है चालीस हजार को बुलाने की उन्होंने बात की थी। तो इसका मतलब तो सीधा सीधा हुआ कि जिसका रैंक 1 से लेकर 1,40,000 तक है वो सभी को बुलाया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा प्यारे बच्चों। ऐसा क्यों नहीं होगा? कई तो ऐसी पोस्टें हैं प्यारे बच्चों जिसमें ना पोस्टें भी बहुत कम है, 100 पोस्टें हैं, 100 के लिए 1,40,000, उनके पास डिप्लोमा भी नहीं होगा। लेकिन ना मैं आपको बताता हूं टॉपर 4 गुना में बुलाने का नुकसान, CET qualifying क्यों होना चाहिए, ये चीजें मैं बता रहा हूं। अभी प्यारे बच्चों सबसे ज्यादा अगर आप देख कर चलोगे ना ग्रुप 56 और 57 में, जो आपका प्लस टू और प्लस जो आपका ग्रुप है ग्रेजुएशन वाला, उसमें पोस्टें सपोज करो छप्पन में आपकी छह हजार पोस्टें हैं, तो छह हजार पोस्टों के लिए ना चार गुना चौबीस हजार बच्चों को बुलाया जाएगा। सपोज करो ग्रुप छप्पन में अगर ग्रेजुएशन की पोस्ट के लिए ना सत्तर हजार बच्चों ने CET QUALIFY किया है, तो उसका ना केवल कितनों को बुलाया जाएगा, चौबीस हजार बच्चों को बुलाया जाएगा। और ये जरूरी है होता है प्यारे बच्चों की जिसने ना यहाँ भी जो टॉपर है वो यहाँ भी जो प्लस टू वाले में भी जरूर वो टॉपर रहा होगा। और प्लस टू वाले में सपोज करो प्यारे बच्चों अगर मतलब पचपन सौ पोस्टें हैं, कितनी पोस्टें हो गई, पचपन सौ पोस्टें हो गई, तो मानकर चलो इसका चार गुना बाईस हजार, तो कितनों को बुलाया जाएगा, बाईस हजार को बुलाया जाएगा। और बाईस हजार में ना लगभग सत्रह अठारह हजार तो ये क्या होंगे, ये ग्रेजुएशन वाले भी होंगे। तो मौका नयों को कितना मिल रहा है, चार हजारों को नयों को मौका मिल रहा है। और यहाँ पर अगर प्लस टू वाले पे लगभग सभी फॉर्म भरते हैं तो एक लाख बच्चों ने यहाँ पर QUALIFY किया और मौका केवल कितनों को मिलेगा, बाईस हजार को मिलेगा। सभी जो भ्रम में जी रहे हैं ना कि एक लाख चालीस हजार को बुलाया जाएगा रैंक वाइज, वो नहीं बुलाया जाएगा। और कुछ पोस्टें हैं ना, जैसे आप पढ़ोगे ग्राम सचिव की या टेक्सटाइल इंस्पेक्टर की कई पोस्टें हैं, तो उसमें से ना प्यारे बच्चों अगर वो पोस्टें सौ पोस्टें हैं, ठीक है, और सौ का चार गुना कितना हो गया, चार सौ हो गया, तो इसमें से ना हो सकता है चार सौ में से छिहत्तर वाले का भी नंबर ना आए, सत्तर वाले को बुला लिया जाए। तो छिहत्तर वाले ने कोई कम मेहनत तो नहीं की थी ना। कहने का मतलब है जो ड्रीम जॉब होगी ना वो प्यारे बच्चों पिचहत्तर वाले प्लस वाले को शायद ना मिल पाए। ये मैं ये नहीं कहता कि नहीं मिलेगी, ड्रीम जॉब की बात कर रहा हूं क्योंकि उसमें पोस्ट है। अगर किसी पोस्ट सपोज करो कोई ऐसी वैकेंसी है जिसकी पोस्ट नहीं चालीस है, चार गुना एक सौ साठ, तो एक सौ साठ से ज्यादा तो कईयों के मिल जाएंगे, पिचहत्तर बंदे या सौ बच्चे ऐसे जरूर होंगे। तो ये मैंने आपको कहा है कि इसलिए cet qualifying nature का होना चाहिए। और जो लड़ाई है प्यारे बच्चों वो तो चलती रहेगी, लेकिन एज एट परसेंट मैं आपसे यही कहूंगा कि आप है ना इन चीजों से थोड़ा है ना खुद को दूर रखने की चीज के, और जिसका भी एग्जाम ग्रुप सी में स्कोर कम है ना वो ग्रुप डी की तैयारी जरूर कीजिए, क्योंकि वहां पर एक सिंगल पेपर होना है और ये लड़ाई साथ साथ चलती रहेगी। मैं कहता हूं इसके चक्कर में आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी, इन एक लाख चालीस हजार को मौका नहीं दिया जाएगा। मैं तो कह रहा हूं ऊपर वाले ही है ना जो पचास साठ हजार बच्चे हैं ना, ये जरूर CET साढ़े तीन लाख लोगों का QUALIFY हुआ है, लेकिन जो साठ सत्तर हजार बच्चे हैं ना वो सभी पोस्टों में घूमते रहेंगे। और जो इसका भी प्यारे बच्चों पिचहत्तर प्लस है तो वो क्या लगता है वो सभी कैटेगरी में ना आपको वो सभी एग्जामों में बैठा मिलेगा। आज एक भाई अपने गुरुकुल से आया हुआ था, ठीक है, गुरुकुल में पढ़ता है, उसके अस्सी मार्क्स है। वो तो कह रहा था सर मैं तो हर कैटेगरी के लिए क्या करूंगा, अप्लाई करूँगा, चाहे वो प्लस टू वाली हो, चाहे ग्रेजुएशन वाली हो, चाहे ग्राम सचिव वाली, वो हर कैटेगरी में मिलेगा। तो प्यारे बच्चों टॉपर तो हर जगह मिलेगा। तो ये मैं इसीलिए कहता हूँ कि 1,40,000 को मौका नहीं दिया जाएगा, ये महज है ना पचास साठ हजार बच्चे ही आगे घूमते रहेंगे। इसलिए ना हमने ये नहीं है कि अब हम कह रहे हैं cet qualify nature का होना चाहिए, हमने तो जिस टाइम एग्जाम नहीं हुआ था ना फिर भी गुरुकुल से हमने ये मतलब सीएम साहब के पास ये पत्र भिजवाने का काम किया था कि cet qualifying nature का होना चाहिए। उस टाइम है ना बच्चों को लगा कि मतलब सर ये क्या बात बोल रहे हैं, क्या भीड़ सभी को मौका मिला जाए। तो कई बार क्या है एग्जाम से कुछ टाइम पहले अगर कभी सिलेबस डलता है ना तो बच्चे ने पढ़ रखी थी, मतलब जीएस पर ज़्यादा ध्यान था और जीएस आई नहीं इंग्लिश आ गई, लाइक किसी का पंद्रह पंद्रह का मैथ्स आ गया, तो वहां पर ना बच्चे के पढ़ने वाले बच्चे के भी स्कोर उतना नहीं कर पाया जितना उसको करना चाहिए था। इसलिए हम माननीय मुख्यमंत्री साहब से यही कहना चाहते हैं कि CET qualifying करने से ना किसी का फायदा नहीं है, लगने टॉप पर है। देखो पैंतीस हजार वैकेंसी है, पैंतीस हजार ही लगेंगे। अगर QUALIFY हो गया तो भी पैंतीस हजार लगेंगे ना, नहीं हुआ तो भी पैंतीस हजार लगेंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है इसको क्वालिफाइंग नेचर का कीजिए। अगर बच्चों आपको लगता है कि ये वीडियो सही है और हर इंसान तक पहुंचनी चाहिए तो इसको शेयर कीजिए, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है। और प्यारे बच्चों आप तैयारी करते रहिए, कहीं से भी पढ़ते हो कोई दिक्कत नहीं है। धुरीना पर बिना सात अप्रैल तक सभी कोर्सेज पर ऑफर है। चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। A N M, G N M ये सारे बैच आपको एम पी एच डब्ल्यू के, ए, ए एल एम के सभी बैच आपको मिल जाएंगे। प्लस टू वाले, ग्रेजुएशन वाले सारे के सारे बैच धुरीना पर है। पूरी बेहतरीन टीम आपको तैयारी करवाएगी। तो यही आपसे बातें मेरे को शेयर करनी थी, तो आज के लिए इतना ही है। और इस वीडियो को शेयर कीजिए और शाम को एक क्लास आपको डिजास्टर मैनेजमेंट की मिलेगी। Thank you बच्चों, लव you all.